श्री गणेशाय नमः। शुरू करते हैं। भगवान के चरण चिन्ह के बारे में पढ़ेंगे। चरण चिन्ह रघुवीर के संतनी सदा सहाय का अंकुश अंबर कुलिश कमल जव ध्वजा धेनु पद। शंख चक्र स्वस्तिक जम्बु फल कलश सुधा हृद अर्धचंद घटकोन मीन बिंदु उरध रेखा। अष्टकोन त्रिकोण इंद्रधनु पुरुष विशेषा। सीतापति पद नित बसत एते मंगलदायका चरण चिन्ह रघुवीर के संतनी सदा सहायका। भावार्थ पढ़ते हैं, सीतापति श्री रामचंद्र जी के चरणों में अंकुश, अंबर, वज्र, कमल, जव, ध्वजा, गोपद, शंख, चक्र, स्वस्तिक, जम्बूफल, कलश, अमृत कुंड, अर्धचंद्र, षटकोण, मीन बिंदु, ऊर्ध्व रेखा, अष्टकोण, त्रिकोण, इंद्रधनुष और पुरुष विशेष ये बाईस चिन्ह विराजते हैं। ये राघवेंद्र सरकार के चरण चिन्ह भक्तों को मंगलदायक तथा सदा सहायक हैं। चरण चिन्ह श्री राम जी के युगल चरणों में अड़तालीस मंगलदायक चिन्ह हैं। लिखा है अड़तालीस। चौबीस चौबीस दाएँ एवं बाएँ चरण में हैं। यही चरण चिन्ह श्री जानकी जी के युगल चरणों में है, लेकिन अंतर इतना है कि जो चिन्ह राम जी के बाएँ चरण में है, वह श्री जानकी जी के दाएँ चरण में है, और जो चिन्ह राम, श्री राम जी के दाएँ चरण में है, वह श्री जानकी जी के बाएँ चरण में है। ये यहाँ पे दिया हुआ है, पुरुष माल अरुछत्र शुभ, सिंहासन यमदंड, चंवर चक्र अंकुश मुकुट, सुरतरु केतु प्रचंड, स्वस्ति चिन्ह अठकोण श्री, शर हल मूसल शेष, पटुक पदुम रथ वज्र जौ ऊर्ध्व दाहिने रेश। हंस चंद्रिका द्रोण धनु, बंशी वीण निशेष, मीन त्रिवली पीयूष पीयूष रद, गोखुर मही कलशेष। ध्वजा जम्ब फल शशिकला, दर षटकोण त्रिकोण, गदा जीव सर यू सरित, ऊर्ध्व बिंदु सुठि लोन। भक्तजन अपनी श्रद्धा भावना एवं चिंतन सामर्थ्य के अनुसार यथासाध्य श्री चरण चिन्हों का ध्यान करते हैं। ये सारे चिन्ह इसमें लिखे थे। रघुवीर रघुवीर शब्द पंच प्रकार की वीरता का द्योतक है। त्याग वीरो, दया वीरो, विद्या वीरो, विचक्षण। इसका अर्थ यहाँ पे लिखा हुआ है वैसे। इसका अर्थ पढ़ते हैं। हर्ष ही भरत चरित्र में लिखा है। अच्छा इसका अर्थ नहीं दिया हुआ है। पराक्रम महावीरो धर्मवीर सदा स्वतः पंचवीरा समाख्याता राम एव च पंचधा रघुवीर इति ख्यात सर्व वीरोपलक्षण।
यहाँ पे लिखा है जो संतनी सदा सहाय का, इसके लिए दिया हुआ है श्री भरत चरित्र का। हर्ष ही निरखी राम पद अंका, मानहु पारस पायो रंका। श्री अक्रूर जी की चरण चिन्हों की भक्ति मथुरा गमन के समय एवं काली नाग को चरण चिन्हों के द्वारा अभयत्व भागवत पुराण में प्रसिद्ध है। रामचरितमानस में आगे परा गीतपति देखा, सुमिरत राम चरण जिन रेखा। जटायु की चरण चिन्हों की भक्ति प्रसिद्ध है। चिन्हों का भक्त ध्यान करते हैं, ये चिन्ह उनकी सहायता करते हैं। अतः भक्त यश वर्णन करने से पूर्व उनके सहायकों का स्मरण किया, इसलिए चरण चिन्हों के इनका ध्यान किया, इनका ध्यान भक्त लोग करते हैं, ऐसा लिखा है। संतनी सहाय काज धारे नपराज राम चरण सरोजन में चिन्ह सुखदाइये। संतों की सहायता के लिए राजाधिराज भगवान श्री रामचंद्र जी ने अपने चरण कमलों में सुख देने वाले इन चिन्हों को धारण किया। मन ही मतंग मतवारो हाथ आवे नाही ताके लिए अंकुश ले धारियो हिये ध्याइए। मन रूपी उन्मत्त हाथी किसी भी प्रकार वश में नहीं आता है, इसलिए भगवान ने अंकुश का चिन्ह धारण किया है। मनोजय के लिए अंकुश का ध्यान करना चाहिए। सठता सतावे सीत ताही ते अंबर धरियो हरियो जनशोक ध्यान कीन्हे सुख पाइए। जड़ता रूपी जाड़, जड़ता रूपी जाड़ा भक्तों को दुख देता है, इसलिए वस्त्र चिन्ह धारण करके प्रभु ने उनका शोक दूर किया। भक्तजन ध्यान करके सुख प्राप्त करें। ऐसे ही कुलिश पाप पर्वत के फारिबे को भक्ति निधि भक्ति निधि जारिबे को कंज मान लाइए। इसी प्रकार पाप रूपी पहाड़ों को फोड़ने के लिए वज्र का चिन्ह और भक्ति रूपी नव निधि जोड़ने के लिए कमल का चिन्ह धारण किया, इनका ध्यान कीजिए। कौन कौन से चिन्ह इसमें धारण करने के लिए कहा गया? अंकुश का लिखा है पहले तो अंकुश का चिन्ह धारण किया भगवान ने, और वस्त्र का चिन्ह धारण किया, वज्र का चिन्ह धारण किया और कमल का चिन्ह धारण किया। चार हो गए, अंकुश, वस्त्र, वज्र और कमल। टिप्पणी में लिखा है मन ही मतंग, मन है गय, गयंद बलवंत कहूँ, ये पूरा मन का लिखा हुआ है इतना बड़ा। कहूँ देखियो नाही मारियो, हूँ ना जात ताके अंग ले दिखात है। काम क्रोध लोभ मोह पाव चारी चालिबे को प्रकृति ही पूछ कान कामना हलात है। निंदा ही नैन दंत द्वंद दुख देबे को माथो मद मच्छर सूंड तृष्णा डुलात है। अंकुश पदार विंद हाथी मन जीतिवे को यह प्रसिद्ध और बतान की बात है। मन और मतवाले हाथी का बड़ा ही सुंदर रूपक एक एक कवि ने लिखा है। यथा धरना धर्म उखारी शर्म सांकर गही तोरत, तरुणी करुणी लखत शील शालही गही मोरत। विनय बान नहीं गणत ज्ञान शासन नहीं मानत, गुरु महावत बात तासु की उर नहीं आनत। रहत सदा नवरंग में मन मतंग विचरत बुरो, प्रभुपद अंकुश वश रहत तजत कुटिलता बनी खरो। कैसा भी मतवाला हाथी हो, अंकुश से सहज में वशीभूत हो जाता है। इसलिए मन का वश में करने के लिए, मन को वश में करने के लिए प्रभु पद चिन्ह अंकुश का ध्यान करना चाहिए। उपमा दी गई है हाथी से, जैसे हाथी जो है वो एक बड़े से बड़ा हाथी जो है वो एक अंकुश से प्रसन्न हो जाता है। इसीलिए मन को वश में करने के लिए भगवान ने अपने चरण में अंकुश अंकुश का यहाँ लिखा था, अंकुश का चिन्ह धारण किया। जब हेतु सुनो सदा दाता सिद्ध विद्या ही को सुमति सुगति सुख संपत्ति निवास है। जब चिन्ह के धारण करने का सुनिए कि यह सर्व विद्या और सिद्धियों का दाता है, इसमें सुमति सुगति और सुख संपत्ति का निवास है, ध्यान करने वालों को इनकी प्राप्ति होती है। छिनु में सभीत होत कली की कुचाल देखी, ध्वजा सो विशेष जानो अभय को विश्वास है। कलयुग की कुटिल गति देखकर भक्त लोग क्षण भर में ही भयभीत हो जाते हैं। विशेष करके उनको निर्भयता का विश्वास दिलाने के लिए भगवान ने अपने चरणों में ध्वजा का चिन्ह धारण किया। ध्वजा का चिन्ह इसलिए धारण किया। जितने भी चिन्ह हमने यहाँ पे पढ़े थे, नाभादास जी ने जो लिखे थे, उनका प्रियदास जी एक एक करके वर्णन कर रहे हैं। जैसे पहले हमने यहाँ पे चार चरणों, चरण चिन्हों का अर्थ समझा। अंकुश और वस्त्र और वज्र और कमल, इनको भगवान ने क्यों क्यों धारण किया, इसका कारण प्रियादास जी ने बताया। अब ये वाला हमने पढ़ा कि ध्वजा का चिन्ह क्यों धारण किया, निर्भीता देने के लिए कलयुग के कुटिल, कलयुग कुटिल देखकर। आगे लिखा है, चतुर भक्तजन यदि गोपद सो हुए हैं भवसागर, नागर नागर नर जो पै नैन हिये के लगावे मिटे त्रास है। चतुर भक्त जन यदि हृदय के नेत्र गोपद चिन्ह में लगावें तो अपार भवसागर गाय के खुर के समान छोटा सहज पार करने योग्य हो जाता है और सभी संसारी कष्ट मिट जाते हैं। कपट कुचाल माया बल सबे जीतिबे को दूर को दरस कर जीत्यो अनायास है। माया का कपट, माया की कुचाल और माया के संपूर्ण बल को जीतने के लिए प्रभु ने शंख चिन्ह धारण किया। इसका ध्यान करके भक्तों ने सहज ही माया को जीत लिया।
कामहु निशाचर के मारिबे को चक्र धर्यो, मंगल कल्याण हेतु स्वस्तिक हूँ मानिए। भगवान ने काम रूपी निशाचर को मारने के लिए अपने चरण में चक्र चिन्ह धारण किया है। ध्यान करने वाले के मंगल और, और कल्याण के लिए स्वास्तिक रेखा धारण की ऐसा मानिए। मंगलीक जम्बू फल चारू हूँ को फल, कामना अनेक विधि पूर्ण नित्य ध्यानीय। अर्थ धर्म काम और मोक्ष चारों फलों का फल जम्बू फल मंगल करने वाला अनेक प्रकार की कामनाओं को पूर्ण करने वाला है। इसका नित्य ध्यान कीजिए। कलश सुधा को सर भरियो हरि भक्त रस, नैन पुट पान कीजे, जीजे मन आनिए। अमृत का कलश और अमृत का कुंड, ये चिन्ह इसलिए धारण किए कि ध्याता के हृदय में भक्ति रस भरे। ध्यान नेत्र के कटोरा से पीकर सदा अमर रहे, भक्त जन मन में ध्यान करें। भक्ति को बढ़ावे ओ, घटावे तीन ताप हूँ को। अर्धचंद्र धारण ये कारण है जानिए। अर्धचंद्र के धारण का कारण यह जानिए कि वह ध्यान करने वाले के तीनों तापों को नष्ट करे और भक्ति को बढ़ावे। विषया भुजंग बलमीक तनमाही बसे, दास को न डसे, याते यत्न अनुसार है। काम आदि विषय रूपी सांप शरीर रूपी बाम्बे में बसते हैं। वह भक्तों को न डसे, इसलिए यह उपाय है। अष्टकोण षटकोण और त्रिकोण जंत्र किए जिए, जोई जानी जाके ध्यान उर भरियो है। अष्टकोण, षटकोण और त्रिकोण यंत्र चिन्हों को धारण किया। ऐसा जानकर जिस जिस जिसने हृदय में इनका ध्यान किया है, वह विषय रूपी सर्प से बचे रहे और जीवित रहे, अर्थात उनका निरंतर भगवान में प्रेम बना रहा। मीन बिंदु रामचंद्र कीनियो, वशीकर्ण पाए ताही ते निकाय जन मन जात हरियो है। भगवान श्री रामचंद्र जी ने अपने चरण कमल में मीन और बिंदु चिन्हों को वशीकरण यंत्र बनाकर धारण किया। कौन कौन से मीन और बिंदु चिन्ह वशीकरण यंत्र बनाकर धारण किया भगवान ने। इसी से बहुत से भक्तों के मन हरे जाते हैं। संसार सागर ताको पारावार पावे नाही, ऊर्ध्व रेखा दासन को सेतु बंध करियो है। संसार रूप सागर अपार है, जिसका कोई पार नहीं पा सकता, इसलिए ऊर्ध्व रेखा धारण कर पुल बाँध दिया है। ध्यान करने वाले सहज में ही संसार सागर पार कर जाते हैं। धनुपद माही धरियो, हरियो शोक ध्याननी को, मानिनी को मारियो मान रावण आदि साखिए।
श्री राघवेंद्र सरकार ने अपने श्री चरण कमलों में इंद्रधनुष चिन्ह धारण करके ध्यान करने वाले भक्तों का दुख दूर किया और रावण आदि अहंकारियों के अहंकार को भी धनुष से ही नाश किया, सो प्रसिद्ध है। पुरुष विशेष पद कमल बसायो, राम हेतु सुनो अभिराम श्याम अभिलाषिए। पुरुष विशेष चिन्ह अपने पद कमल में बसाया, उसका कारण सुनिए और श्याम सुंदर को प्राप्त करने की अभिलाषा कीजिए। लिखा है पुरुष विशेष चिन्ह धारण किया भगवान ने। सूधो मन सूधी बैन सूधी करु तूती सब, ऐसो जन होए मेरो याही की ज्यो रखिए, याही की ज्यो राखिए। उनका कथन है कि हमारा भक्त यदि सरल मन वाला, सत्य सरल वचन वाला और शुद्ध सरल कर्म वाला हो तो इसी पुरुष चिन्ह के समान मैं चरण चिन्ह में रखूंगा। इसी पुरुष चिन्ह के समान मैं चरण चिन्ह में रखूंगा। जो पे बुद्धिवंत रसवंत रूप संपत्ति में करी हिये ध्यान हरि नाम मुख भाषिए। जो जन बुद्धिमान हो, रूप संपत्ति के रसिक हों, वह पूर्व वर्णित इन श्री चरण चिन्हों का हृदय में ध्यान करके मुख से भगवान के नामों का उच्चारण करता रहे। लिखा है जो बुद्धिमान हो वह इनका ध्यान करे, इन चरण चिन्हों का, और भगवान के नामों का उच्चारण करे। ऐसा प्रियदास जी ने कहा है। अगली वीडियो में हम पढ़ेंगे भगवान के भक्तों के बारे में, और अगली बार से छोटी छोटी वीडियो बने, बनेंगी, क्योंकि छोटे छोटे पैराग्राफ आएंगे जिसमें एक एक भक्त का कवर होगा और कहीं कहीं बड़े बड़े भी भक्त के आएंगे। जैसे अब यहीं से मेन bhaktmaal शुरू होगी अगली वीडियो से। हम सभी भक्तों के बारे में धीरे धीरे पढ़ेंगे और सबसे शुरुआत होगी ब्रह्मा जी की, ब्रह्मा जी की, फिर शिव जी की, फिर नारद जी की, ऐसे धीरे धीरे सारे भक्तों का हम पढ़ेंगे धीरे धीरे करके। और वीडियो कुछ छोटे भी बनेंगे बनेंगे और कुछ बड़े भी बनेंगे। और जैसे आगे एक अजामिल जी का आएगा, वो वाला बड़ा होगा थोड़ा, शबरी चरित्र आएगा जैसे यहाँ लिखा है, ये भी थोड़ा बड़ा वीडियो बनेगा एक, और कुछ छोटे छोटे भी बनेंगे क्योंकि ब्रह्मा जी का बस इतना ही दिया हुआ। यहीं पे इसको समाप्त करते हैं फिर। ओम नमो भगवते वासुदेवाय।